Hello everyone, I am Manisha Prajapat and I welcome you all the Digital Tyari platform. Okay, तो बात चल रही थी money and banking की, ठीक है। दो क्लासेस हमारी हो चुकी है money and banking को लेके, ठीक है। मनी कंप्लीट हो गया, banking की एक क्लास हो गई थी, थोड़ी सी हिस्ट्री देखी थी हमने बैंक्स की। काफी अच्छे खासे सवाल आपके इस चैप्टर से बनते हैं, ठीक है। और अच्छे लेवल का अगर क्वेश्चन बनेगा तो आज की क्लास का आपका banking से बनेगा, थोड़ा सा ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है ना। ओके, आरबीआई आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, सब लोगों को पता है हमारा केंद्रीय बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया कौन है आपका? आरबीआई, ठीक है। क्या पूछा जा सकता है कि कब स्टैब्लिश हुआ था? तो 1 अप्रैल 1935 को, ठीक है, फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935 को इसके, अ, स्टैब्लिश हुआ था ये, ठीक है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि आपके आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, ठीक है। कमेंट करिए, आप लोग बताइए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आरबीआई एक्ट बना हुआ है आपका 1934। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे आप बताएंगे कि आरबीआई का हेडक्वार्टर कहां पर है, ठीक। चलिए, अगर पूछा जाए कि स्थापना किसकी सिफारिश पर हुई थी, तो आपका जो आरबीआई है इसकी स्थापना यंग हिल्टन कमीशन की सिफारिश पर की गई थी। एक और इंपॉर्टेंट चीज है जो आरबीआई को लेकर आप लोगों को याद रखनी है कि आरबीआई जो है वो अपनी स्थापना के समय से ही, स्थापना के समय से ही से ही केंद्रीय बैंक है, से ही केंद्रीय बैंक है, ठीक है, केंद्रीय बैंक है। यानी कि ऐसा नहीं है कि पहले एक नॉर्मल बैंक था और उसके बाद में इसको प्रमोट करके जो है वो सेंट्रल बैंक बना, बनाया गया, केंद्रीय बैंक बनाया गया, ऐसा नहीं है। ये अपनी स्थापना के समय से ही क्या है, केंद्रीय बैंक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको आरबीआई के बारे में याद रखनी है। चलिए, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, जो फंक्शंस आरबीआई के पूछे जाते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए आप लोग, ठीक है। सबसे पहला काम है टू इश्यू करेंसी नोट्स, ठीक है। दूसरा आपका आरबीआई का काम है, RBI is a regulatory body of books नहीं है, ये आपका बैंक्स है, ठीक है, बैंक्स, बैंकों की क्या है, नियामक संस्था है, ठीक है। फंक्शंस काफी इजी हैं और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इतना डिटेल में भी नहीं पूछे जाते, मतलब पॉइंट्स भी अगर आप लोगों को याद है ना तो आप लोग क्वेश्चन सही करके आ सकते हैं, थोड़ा सा ध्यान से देखिए आप लोग, ठीक है। It is a bank of government, uh, government of India, ठीक है, ये भारत सरकार का बैंक है, ठीक है। और क्या काम है इसका? टू प्रोटेक्ट फॉरेक्स रिजर्व।
नेक्स्ट, ये रुपए की विनिमय दर का प्रबंधन करता है, it manages the exchange rate of rupee, ठीक है। It provides clearing house services to the banks, ठीक है, ये बैंकों को क्या समाशोधन गृह सेवाएं प्रदान करता है, ठीक है, और बाजार की तरलता को नियंत्रित करता है। ये सारे काम हैं, ये सारे फंक्शंस हैं आपके आरबीआई के, ठीक है। एक एक करके इसको थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं, इंपॉर्टेंट है। चलिए, सबसे पहला काम क्या है आपके आरबीआई का? इश्यू ऑफ करेंसी। दो रुपए का नोट या फिर दो रुपए से अधिक के नोट जितने भी हैं, इन नोट्स पे किसके सिग्नेचर मिलते हैं आपको? आपके आरबीआई गवर्नर, ठीक है। यानी कि दो रुपए और दो रुपए से अधिक के जो भी नोट है आपका, दस का हो गया, बीस का हो गया, पचास का हो गया, सौ का हो गया, ठीक है, बड़े नोट की बात करते हैं दो हजार का हो गया, ठीक है, तो ये कौन जारी करता है आपका? आरबीआई जारी करता है, ठीक है। ओके, तो लिख दीजिए यहाँ पर दो रुपए और इससे अधिक के नोट, अधिक के नोट आरबीआई जारी करता है, नोट आरबीआई जारी करता है, आरबीआई जारी करता है, ठीक। एक तो ये बात इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। दूसरी बात, इनके ऊपर सिग्नेचर किसके होते हैं? दो रुपए या फिर दो रुपए से अधिक के जो नोट हैं इनके ऊपर किसके सिग्नेचर होते हैं? ऑब्वियसली बात आपके आरबीआई गवर्नर के, ठीक है। तो आरबीआई का जो गवर्नर है इसके सिग्नेचर होते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। आपका जो एक रुपए का नोट है वो कौन जारी करता है? आपकी भारत सरकार, ठीक है, आपके भारत सरकार के हक में आता है, ठीक है। फाइनेंस मिनिस्ट्री, लिखिए एक रुपए का नोट भारत सरकार लिख दीजिए या फिर वित्त मंत्रालय लिख दीजिए आप, वित्त मंत्रालय यानी कि आपका फाइनेंस मिनिस्ट्री जो है ये जारी करता है, ठीक, मंत्रालय जारी करता है एक रुपए का नोट या फिर एक रुपए का नोट या फिर जो आपके कॉइन्स भी हैं तो वो कॉइन्स भी कौन जारी करता है आपका? भारत सरकार, ठीक है। और आपका जो एक रुपए का नोट है इसके ऊपर सिग्नेचर किसके होते हैं? तो सिग्नेचर होते हैं वित्त सचिव के, ठीक है, वित्त सचिव जो है आपका उसके सिग्नेचर होते हैं। ये चार इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। एक और इंपॉर्टेंट बात, एक रुपए का जो नोट है वो जारी तो आपकी भारत सरकार यानी कि आपका वित्त मंत्रालय कर रहा है, ठीक है, लेकिन इसको सर्कुलेशन में कौन लेके आता है मार्केट में? आपका आरबीआई लेके आता है, ये भी आपको याद रखना है। तो हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे फंक्शंस ऑफ आरबीआई, ठीक है। अब फंक्शंस ऑफ आरबीआई में इश्यू ऑफ करेंसी नोट्स, ये पहला फंक्शन है, ठीक है। आपके जो करेंसी नोट्स है उसमें मैंने बताया कि दो रुपए या फिर इससे अधिक के जो नोट है वो आरबीआई जारी करता है और उनके ऊपर आरबीआई का जो गवर्नर है उसके सिग्नेचर होते हैं, ठीक है ना। लिखा होता है ना आपके नोट के ऊपर कि मैं जैसे पांच सौ रुपए का नोट है तो पांच सौ रुपए धारक को अदा करने का वादा करता हूँ, ठीक है ना। तो वो और सिग्नेचर किसके होते हैं? गवर्नर के। और एक रुपए का जो नोट है और आपके जो सिक्के वगैरह हैं तो ये कौन जारी करता है? आपकी भारत सरकार, ठीक है, आपका वित्त मंत्रालय। और आपका जो नोट है एक रुपए का, उसके ऊपर सिग्नेचर किसके होते हैं? आपके वित्त सचिव के, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। ज्यादा इंपॉर्टेंट तो आपके पॉइंट्स हैं, पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए, डिटेल्स तो फिर भी अगर नहीं भी याद होगी तो चलेगा, पर डिटेल से भी क्वेश्चन बन सकता है, बट ज्यादा चांसेस है कि पॉइंट से आपका क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका कि RBI is a regulatory body of banks, ठीक है, रेगुलेटरी बॉडी है आपकी बैंक्स की, ठीक है। बार बार सुनते हैं आप, यही लाइनें सुनते हैं बार बार, ठीक है। तो आरबीआई क्या क्या करता है, मतलब रेगुलेटरी बॉडी है तो एज अ रेगुलेटरी बॉडी क्या क्या काम करता है ये? एक तो लाइसेंस प्रदान करता है, ठीक है, टू इश्यू लाइसेंस, ठीक है, ऐसे लिख दीजिए आप लोग, ठीक है, यानी कि लाइसेंस प्रदान करता है, एक तो लाइसेंस प्रदान करता है किसको? बैंक्स को, लाइसेंस प्रदान करता है बैंक्स को, बैंकों को, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर किसी को अपना नया बैंक खोलना भी है तो उसके लिए अगर आपको लाइसेंस चाहिए तो वो आपको कौन देगा? आरबीआई देगा, है ना। लाइसेंस प्रोवाइड कौन करता है आपका? आरबीआई करता है। और रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाता है, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाता है आपके जो बैंक्स हैं उनके लिए, यानी कि नियम और विनियमन का काम भी कौन करता है आपका? आरबीआई करता है, ठीक है। और अगर कोई बैंक आरबीआई का कहना नहीं मानता है तो उसका लाइसेंस वो रद्द भी कर सकता है। ये पावर भी किसके पास में होती है? आपके आरबीआई के पास में होती है, ठीक है ना। तो क्या क्या काम कर रहा है? लाइसेंस दे रहा है, रूल्स एंड रेगुलेशंस बना रहा है, ठीक है, उनके ऊपर निगरानी रख रहा है, ठीक है, कंट्रोल रख रहा है, रेगुलेट कर रहा है, ये सब काम आपका किसका है? आरबीआई का। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है कि ये भारत सरकार का बैंक है, ठीक है। भारत सरकार का बैंक का मतलब क्या हो गया कि ये घरेलू ऋणों की, लिखिए भारत सरकार के लिए, भारत सरकार के लिए घरेलू ऋणों की व्यवस्था करता है, घरेलू ऋणों की व्यवस्था करता है, व्यवस्था करता है, ठीक है। इट अरेंज या फिर it arranges domestic loans, domestic loans या फिर डोमेस्टिक बोरोविंग्स लिख दीजिए, डोमेस्टिक बोरोविंग्स फॉर गवर्नमेंट, ठीक है। अब भारत सरकार क्या करती है, इसमें बोला गया है कि भारत सरकार का बैंक है, अब गवर्नमेंट को लोन चाहिए, ठीक है, तो गवर्नमेंट को लोन चाहिए तो गवर्नमेंट बोलती है यार हम लोग मार्केट में जाके ऐसे लोन मांगते हुए अच्छे नहीं लगेंगे, है ना। तो बोलती है, किसको बोलती है, आरबीआई को बोलती है कि तुम हमारे लिए क्या करो, घरेलू ऋणों की व्यवस्था करो, ठीक है। तो ये जो बैंक है आपका आरबीआई, ये भारत सरकार का बैंक है, और जब गवर्नमेंट बोलेगी कि हमें पैसे चाहिए, ठीक है, तो ये घरेलू ऋणों की व्यवस्था आपके गवर्नमेंट के लिए करेगा। तो ये भी एक मेन फंक्शन हो गया आपके आरबीआई का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट क्या इंपॉर्टेंट काम है इसका, to protect forex research, sorry ये रिजर्व है, ठीक है ना, रिजर्व हमने पढ़ा था ना अभी, रिजर्व, ठीक है ना, यानी कि विदेशी मुद्रा का भंडारण करता है, भंडारण करता है। अब भाई आरबीआई ने क्या किया, नोट छापे, ठीक है, ये इंडिया है, ठीक है, ये इंडिया है, आरबीआई ने नोट छाप दिए, ये आपके रुपया रुपया है, ठीक है ना, मार्केट में पैसा ही पैसा है। अब आपको ये आपके आरबीआई ने दिए आपको रुपए और बोला कि जाओ जो चीज खरीदनी है वो खरीद लो, ये बोला गया। अब अगर आपको इंडिया में रहकर अगर कोई चीज खरीदनी है तब तो आप क्या करोगे, मान लीजिए आपके पास में 500 रुपए तो ले जाके दुकानदार को दोगे, कोई चीज लेनी होगी तो खरीद लोगे, ठीक है। लेकिन यही रुपया लेके अगर आप यूएसए में जाओगे, ठीक है, तो बोलेगा भाई साहब यहाँ नहीं चलेंगे आपके रुपयों पे, ठीक है ना, डॉलर चलता है यहाँ पे, ठीक है। तो कहने का मतलब आरबीआई का काम क्या है कि ये जो विदेशी मुद्रा है उसका भंडारण करता है, ठीक है। अब आपको अमेरिका अगर घूमने के लिए जाना है तो आप सीधे सीधे रुपए, मतलब वो गड्डी लेके नहीं जा सकते रुपयों की कि 1 लाख रुपए मेरे पास में है, मैं तो अमेरिका घूम के आ रहा हूँ, ठीक है ना, ऐसा नहीं कर सकते हम। हमें क्या करना पड़ेगा, आरबीआई के पास में हम जाएँगे और हम बोलेंगे कि हमें विदेश घूम के आना है, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हैं कि आ, आपको अगर इन्वेस्टमेंट करना है या फिर आपको इंपोर्ट करना है, कोई भी पर्पज हो सकता है, ठीक है, तो वो रुपीज से नहीं होगा ना, आपको क्या चाहिए, विदेशी मुद्रा चाहिए। तो आप आरबीआई के पास में जाएँगे और बोलेंगे कि ये लीजिए, ये मेरे 1 लाख रुपए हैं, ठीक है, ये मेरे 1 लाख रुपए हैं, आप क्या कर दीजिए, ये मेरे रख लीजिए और आप मुझे विदेशी मुद्रा दे दीजिए, ठीक है। तो आरबीआई क्या करेगा, आपके 1 लाख रुपए को रखेगा, ठीक है, आपको विदेशी मुद्रा देगा और बोलेगा जा सिमरन जी ले तेरी जिंदगी, ठीक है ना, मतलब घूम के आ जाओ यूएसए यार, ठीक है ना, वही बात है। तो विदेशी मुद्रा का भंडारण का जो काम है वो किसका है, आपके आरबीआई का है, ठीक है ना। चलिए आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है कि ये रुपए की जो एक्सचेंज रेट है उसको मैनेज करता है, ठीक है। आप सुनते हैं ना ऐसे कि रुपया डॉलर के मुकाबले कमजोर हुआ है ना, रुपया डॉलर के मुकाबले मजबूत हुआ, ठीक है। तो वैसे तो ये डिपेंड करता है डिमांड एंड सप्लाई पे, ठीक है ना, बट इसको मैनेज करने का जो काम होता है ना वो आपके आरबीआई का भी होता है, ठीक है। आरबीआई भी इसको मैनेज करता है। किस तरह से मैनेज करता है, देखिए, अगर आपका रुपया कमजोर हो रहा है, कमजोर हो रहा है तो क्या करेगी आपका आरबीआई, रुपए को खरीदेगा, ठीक है। और अगर आपका रुपया मजबूत हो रहा है, अगर कमजोर हो रहा है रुपया, तो आरबीआई आपके रुपए को खरीदेगी और डॉलर को सेल करेगी, ठीक है। और अगर रुपया मजबूत हो रहा है तो क्या करेगी आपकी आरबीआई, रुपए को सेल करेगी और आपका डॉलर परचेज करेगी, ठीक है। कुल मिला के इसका काम यह है, आपके आरबीआई का काम यह है कि ना तो रुपया ज्यादा कमजोर होना चाहिए, ठीक है, आपको समझने लायक बात इतनी है, ठीक है ना, कि ना तो रुपया ज्यादा कमजोर होना चाहिए ना ही ज्यादा स्ट्रांग होना चाहिए, ठीक है, ज्यादा कमजोर भी नहीं ज्यादा स्ट्रांग भी नहीं, एक बैलेंस रहना चाहिए। और इस बैलेंस को बिठाए रखने का जो काम है वो आपका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है, ठीक है ना। एक्सचेंज रेट समझते हैं ना आप, जैसे लिखा हुआ होता है ना कि अस्सी रुपए के बदले आपका एक डॉलर मिल रहा है, तो इसको बोलते हैं एक्सचेंज रेट। आपके कितने रुपयों के बदले एक डॉलर मिल रहा है, तो वो आपकी एक्सचेंज रेट हो गई, है ना। ओके, तो अभी एट प्रेजेंट, ये तो मैंने अस्सी रुपए एग्जांपल लिया है, अभी एट प्रेजेंट आप लोग गूगल करिए कि क्या रेट चल रही है, मतलब एक्सचेंज रेट क्या चल रही है, ठीक है ना। लगभग इक्यासी बयासी रुपए चल रही होगी, लेकिन एग्जैक्ट आप लोग मुझे सर्च करके बताएंगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना, कि एक्सचेंज रेट क्या चल रही है, यानी कि एक डॉलर के बदले हमें कितने रुपए देने पड़ रहे हैं, ठीक है। तो ये मैनेज करने का काम किसका होता है, आपके आरबीआई का होता है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका कि ये बैंकों को क्लियरिंग हाउस की सुविधा प्रदान करता है, ठीक है। It provides clearing house facility to bank. कैसे, देखिए ये आपका एसबीआई है, ठीक है, ये आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, और ये कोई कंपनी है एबीसी कंपनी, ठीक है, और ये है आपका बैंक ऑफ बड़ौदा, ठीक है। अब क्या हुआ, जो एबीसी कंपनी है, ठीक है, इसका खाता है एसबीआई में, ठीक है, तो इसको एक चेक मिला, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है आपका it provides clearing house facility to banks, यानी कि ये बैंकों को क्या देता है, क्लियरिंग हाउस की सुविधा प्रदान करता है, ठीक है। कैसे, देखिए ये है आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, ये कोई एबीसी लिमिटेड कंपनी या फिर कोई कंपनी है एबीसी, ठीक है, और ये है आपका बैंक ऑफ बड़ौदा, ठीक है।
अब एबीसी कंपनी के पास में क्या है, चेक है एसबीआई बैंक का, ठीक है, और इसका खाता है बैंक ऑफ बड़ौदा में, ठीक है। इसको चेक मिला एसबीआई का, ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का चेक मिला, ठीक है, और इस एबीसी कंपनी का जो खाता है वो है बैंक ऑफ बड़ौदा के पास में, ठीक है। मान लीजिए पच्चीस हजार रुपए का चेक था, ठीक है, पच्चीस हजार रुपए का चेक था। अब ये एबीसी कंपनी क्या करेगी, बैंक ऑफ बड़ौदा के पास इसका खाता है और जाके बोलेगी कि ये चेक रखिए और मुझे क्या दे दीजिए, पच्चीस हजार रुपए दे दीजिए, ठीक है। तो इन दोनों, ये आपका बैंक ऑफ बड़ौदा है, ये आपका एसबीआई है, इन दोनों के बीच में कौन बैठा है, क्लियरिंग हाउस। कौन बैठा है, क्लियरिंग हाउस, ठीक है। जो क्या करता है, इनका जो चेक है, ये जो पच्चीस हजार का चेक इनको मिला और इन्होंने यहाँ पे लाके जमा कराया और पच्चीस हजार रुपए इनको मिले, तो इनका जो सेटलमेंट किया ये किसने किया, क्लियरिंग हाउस ने, ठीक है। चलिए, इसका उल्टा भी हो सकता था कि एसबीआई के बाद पास में कोई बंदा आया जो बैंक ऑफ बड़ौदा का चेक लेके आया, ठीक है, और एसबीआई ने पेमेंट किया, तो ये सारा सेटलमेंट भी कौन देखेगा, आपका क्लियरिंग हाउस देखेगा, ठीक है। चलिए, तो ये क्या करता है, बैंकों को क्लियरिंग हाउस की सुविधा प्रदान करता है। आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कि बाजार की तरलता को नियंत्रित करता है। तरलता का मतलब होता है लिक्विडिटी, ठीक है, it controls the liquidity of market. आपका जो आरबीआई है उसका सबसे इंपॉर्टेंट काम ही यही है, बाजार में लिक्विडिटी को मेंटेन करके रखना, ठीक है। यानी कि अगर मार्केट में ज्यादा पैसा आ गया है, ज्यादा पैसा आ गया तो क्या होगा, इन्फ्लेशन बढ़ेगा, तो उसको कंट्रोल करने के लिए आरबीआई क्या करेगी, मनी सप्लाई को घटा देगी, ठीक है, यानी कि बैंक्स की रेट वगैरह इंक्रीज कर देगी, ठीक है, लोन महंगे कर देगी, कहने का मतलब। और अगर मंदी की स्थिति चल रही है, डिफ्लेशन चल रहा है, तो क्या करेगी, थोड़े सस्ते लोन बांटेगी, ताकि यानी मनी सप्लाई को बढ़ाएगी ताकि लोगों के पास में थोड़ा पैसा हो। तो कहने का मतलब आरबीआई के पास में बहुत सारे ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स है जिससे वो क्या करती है, लिक्विडिटी को मैनेज करती है, ठीक है, तो लिक्विडिटी को कंट्रोल करती है, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे। वैसे हमें ये पता है कि मेन फंक्शन जो है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शन आपका आरबीआई का क्या होता है, बाजार की तरलता को नियंत्रित करना, ठीक है। अब कौन से वो इंस्ट्रूमेंट्स काम में लेती है जिससे वो लिक्विडिटी को मैनेज करेगी, वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। चलिए, तो काफी इंपॉर्टेंट हमारी क्लास थी, इतने इंपॉर्टेंट वीडियोस को सब, अ, तो काफी इंपॉर्टेंट हमारी क्लास थी, इतने ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए Digital Tyari चैनल, ठीक है, अ, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.